हेलो एवरिवाइन ये इस ट्रामा का सेकंड पार्ट है फर्स्ट पार्ट में तो कोपी राइट क्लेम आ गया था आगे इंजे को अपने डैड को देख कर याद आता है कि कैसे इसकी मॉम ने इस पर बहुत साधा गुसा किया था एक्च्वल में सीजन टू में दिखाया गया कि इंजे ने अपने भाई का साथ ना दे कर सेहे का साथ दिया था जिस सवजह से इसके भाई का लाइसेंस रद्ध हो गया था आगे डैड इंजे के पास आते हैं और कहते हैं इंजे काफी टाइम हो गया मिले हुए तुम ठीक हो ना तो इंजे इन्हें डैड कहकर पुकारत पूछती है डैड आप यहां कैसे डैड कहते हैं मैं किसी काम से यहां आया था पर मैंने सुना था अभी तक इस विल्डिंग की फाइनल इंस्पेक्शन नहीं हुई है तो आप लोग यहां पर पेशिंट्स को रिसीव तो नहीं कर रहे हो ना जिस पर डॉक्टर कें कहते हैं फ कि भी ना कैसी यूज हो सकता है तभ ही इनके फान में मैंसीज आता है तो डॉक्टर कीम इंजी और वूजिन पेशिंट के पास जाने के लिए कहते हैं और फिर डॉक्टर चाजन को सुनाते हुए कहते हैं ट्रॉमा सेंटर टेंप्रेली पब्लिक के लिए बंध है और फिर ये डारेक्टर पार्ट को डॉक्टर चाजन को बाहर तक छोड़ने के लिए कहते हैं तो डॉक्टर चाजन कहते हैं तुम्हारी नॉंसेंस अभी भी चें मुझते ही नहीं क्योंकि उन्हीं पता चल गया था कि कल रात साउथ कोरिय के कोस्ट कार्ड को नौर्थ कॉरियन डिफेक्टर्स की बॉट मिली है तो अब यह सब मिट नहीं होगी इधर डायरेक्टर चार्ड डॉक्टर किम को समझाने की कोशिश करते हैं कि चार्जिन जैसा डॉक्टर हमारे होस्पिटल में होना चाहिए जिस पर डॉक्टर केम कहते हैं ओवर क्वालिफाइड होना ही सब कुछ नहीं होता मैं मानता हूं कि वो टैलेंटीड है पर इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि वो अपने पेशेंट के प्रती डेडिकेटिड भी है इधर य पेशेंट को लगतार सीप्यार देता है और दोंख्वा के बारे में पूछता है पर दोंख्वा तो यहां पर मज़े से गेम खेल रहा था डॉक्टर वूजिन और इंताक पेशेंट को लगतार सीप्यार देते हैं और डॉक्टर किम पेशेंट को ट्रेड करते हैं तो यह द वाली सब्मेट कैंसिल हो जाएगी क्योंकि वो लोग अनोफिशियल तरीके से यहां लाए गए हैं डॉक्टर किम इन्हें समझाते भी हैं कि उन लोगों की कंडिशन बहुत जादा क्रिटिकल है पर इन्हीं तू बस सोल में होने वाली सब्मेट की चिंता थी और इधर वू ज इसे डानते हैं क्योंकि आज जब एमर्जेंसी टाइम में इसके जरूरत थी तो यह यहां पर नहीं था और उपर से कल रात भी होस्पिटल से जल्दी जला गया था वूजन इसे समझाता है कि डॉक्टर होने के नाते इसके क्या रिस्पॉंसिविल्टीज होने चाहिए और इंजे कहती है पता नहीं और सोचती है कि पास्ट में उनके बर्दे बाले दिंगे उनके लिए केकले कर गई थी पर डैड इससे नाराज थी तो वो इसे इग्नोर करके यहां से चले गए थी तो यह सोचते हैं कि अभी वूजन को उनसे इंट्रड्यूस करवाने का सही काम पूछते हैं और फिर कहते हैं इंजे मेरे लिए बहुत साथा प्रेशिस है हमारी फैमली में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती अगर तुम उससे नहीं मिले होते एक्च्वल में इंजे के भाई से जो गलती हुई थी उसे डिटेक्ट बूजिन नहीं किया था तो इंस्पेक्शन वाले आ गए थे जो की चार बुजे ट्रॉमा सेंटर की पावर ओफ करने वाले थे डिरेक्टर बार्क डोक्टर किम पर गुस्सा करते हैं क्योंकि डोक्टर किम उस पेशन्ट की सर्चरी करने का डिसाइड कर चुके थी पर इन ही तो आज रात उन के पास देखता है तो ये दोंख्वा के बारे में पूछता है पर दोंख्वा तो बात्रॉम में जिपकर गेम खेल रहा था तभी इसे बाहर आवाज सुनाई देती है बाहर ये आत्मी नैशनल इंटेलजिंस के आदमी को मारता है अभी ये इसे ठीकाने लगाने ही वाला थ कि अंदर से इसे मैसेज की साउंड सुनाई देती है तो ये दर्वाजा तोड़कर अंदर आ जाता है बाहर ये बच्चा बूजिं को बात्रॉम के अंदर जाने से रोपता है और कहता है इस आदमी ने मेरे डैड और एक डोक्टर को मारा है और उसने कहा था कि वो हमें भी म चाता है कि आज इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्शन वाले आने वाले हैं जिस वारे में ये डारेक्टर पार्क को भी बताता है तो डारेक्टर पार्क इस पर गुस्सा करते हैं क्योंकि सर्जरी के बीच पावर ओफ हो गए थी तो ये सेलफून की फ्लेश लाइट की मदद से सर जाता है पर फिर इसके हथे वूजिन आ जाता है कि तभी ये लोग आकर इसे बचा लेते हैं वूजिन उस आदमी को चेक करने लगता है तो दोंगवा कहता है वूजिन दा है मैंने उसकी पल्स चेक की थी और इधर मिल्टरी डॉक्टर ली ने पावर ओफ होनी पर एक करते हैं आगे डॉक्टर वूजिन और डॉक्टर चा जिन एक दूसरे के आमने सामने आते हैं तो डॉक्टर वूजिन कहता है इनजी मेरे लिए भी बहुत जादा इंपोर्टेंट है मैं जस्ट आपको बता रहा हूं इन्होंने सभी पेशेंट्स को बापिस भीज दिया थ इधर डॉक्टर नाम और मिसो हिरान होते हैं कि डॉक्टर केम ने उन्हें रोकने के लिए कुछ नहीं किया और उन पेशेंट्स को बापिस भीज दिया इवन कि उस मासुम बच्चे को भी आगे सोल मिसम मिठ हो जाती है और इधर आरिम और वे मुन जोंग होस्पिटल होस्पिटल में हल चल मर जाती है यहां आरिम को देख कर हर कोई बहुत जादा खुश था बट सबसे जादा इन तक इधर पास्ट का सेंग दिखाया जाता है कि डॉक्टर किम के पास्ट मिल्टरी डॉक्टर ले भी इंट्रिव्यू के लिए आया था और इधर डॉक्टर च को मेंट और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा सो थैंक्स फॉर वाचिंग एंड टेक कियर सारंग्यो कि इंड लेगे गिए टेक कि अधर बाल्गे बाल्ग एंटर टेक